आज के वीडियो में मैं आपको एक काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट जिसको pu foam insulation sealant के नाम से जाना जाता है, के बारे में बताने वाला हूँ। यहाँ पे एब्रो ब्रांड का pu foam insulation sealant का ये कंटेनर है। ये एब्रो ब्रांड जो है यूएस की कंपनी है और इस कंटेनर को आप मल्टी टाइम भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको मल्टी टाइम यूज़ कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे कुछ गैप आपको दिख रहा है जिसको हम फिल करने वाले हैं। तो इस कंटेनर को कैसे प्रॉपर यूज़ करना है ये सबसे पहले सीखेंगे। तो यहाँ पे गैप काफ़ी सारा है और इसको हम इस कंटेनर द्वारा फिल करेंगे, जिसके बाद ये सील हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पाएंगे काफ़ी सारा गैप जो है ये हमें देखने को मिल रहा है और इस गैप को हम इस pu foam द्वारा भरेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मैं इस कंटेनर को पहले भी यूज़ कर चुका हूँ और इससे कुछ लिक्विड जो है वो निकल रहा है। तो यही लिक्विड जो है इसको आपको बार-बार यूज़ करने के लिए यूज़ करना है। और ये लिक्विड कौन है ये मैं आगे आपको बताऊंगा। हालांकि आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये इससे जो इस तरह का pu foam निकलता है ये थोड़ा सा दिख रहा है और कुछ देर बाद ये एक्सपेंड करके काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे इस तरह से इसके अंदर से जो लिक्विड निकलता है वो एक्सपेंड करता है और वो फोम का रूप बना लेता है। तो यहाँ पे जब ये एटमॉस्फेयर के संपर्क में लिक्विड आता है तभी ये फोम बनता है। और इस तरह से अब हम गैप जो है उसे फिल करने वाले हैं। यहाँ पे आप देखेंगे काफ़ी सारा गैप है और इस कंटेनर को आपको उल्टा पकड़ना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इस तरह से हम उल्टा पकड़े हैं और इस तरह से गैप जो है उसे हम फिल कर रहे हैं। यहाँ पे ये एक्सपेंड करता जाएगा और सारा गैप जो है वो फिल हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक चीज़ का और विशेष ध्यान देना है, जब भी आप इस pu foam container को यूज़ करेंगे तो वहाँ पे जहाँ आप इसे यूज़ कर रहे हैं थोड़ा सा नमी होनी चाहिए। तो अभी तो बरसात का मौसम है तो नमी तो है ही, अगर गर्मी का टाइम होता है तो ऐसी स्थिति में थोड़ा सा स्प्रे से हम पानी जो है यहाँ पे थोड़ा सा मॉइस्चर जो है उससे हमें करना होता है, जिसके बाद ही ये अच्छे से काम कर पाता है। तो यहाँ पे काफ़ी सारा गैप है जिसमें हम इस pu foam को इस तरह से इस कंटेनर द्वारा स्प्रे कर रहे हैं और जिसके बाद ये एक्सपेंड होता चला जा रहा है। ये तो इसका सिंपल सा प्रोसेस है कि इसे कैसे यूज़ किया जाता है। अभी हम थोड़ा सा और समझते हैं। आप देखेंगे कि यहाँ पे कोई बेस नहीं है और इस जगह पे pu foam अगर हमें भरना है तो हम कैसे भरेंगे, क्योंकि जब हम इस स्पेस में pu foam जो है इसको स्प्रे करते हैं तो ये आप देखेंगे कि ये नीचे चला जाता है। इस तरह से ये नीचे जा रहा है और अच्छे से गैप जो है वो फिल नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे ऐसी स्थिति में आपको थोड़ा सा एक साइड से बेस बनाना होता है और उसी के ऊपर आप इस तरह से इसे स्प्रे करते जाएंगे तो ये अच्छे से वहाँ पे एरिया जो है उसे कवर कर लेगा। तो इस तरह से आपने देखा कि मैंने ये एरिया भी कवर कर लिया है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है जिस प्रोसेस को आप फॉलो करके इसको यूज़ में ले सकते हैं। इसे आप सीलेंट की तरह उपयोग कर सकते हैं, इंसुलेशन की तरह उपयोग कर सकते हैं और भी मल्टीपर्पज़ यूज़ हैं। और आप इस कंटेनर को कई टाइम रीयूज़ में भी ले सकते हैं। जैसे आपने एक बार इसको यूज़ में लिया और थोड़ा सा काम है आपने उसे किया और उसके बाद इस कंटेनर को अगर आप ऐसे ही रख देंगे तो इसका जो पाइप है वो चोक हो जाएगा। ऐसी स्थिति में आप इसको दोबारा से यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको दोबारा से यूज़ करने के लिए एक तरह का लिक्विड आता है, उसको यूज़ करना है। अच्छा, वो लिक्विड जो है वो नॉर्मल जो जनरल यूज़ में हम लिक्विड लेते हैं वही है। चलिए मैं उसको भी आपको अभी बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि कुछ देर बाद ये pu foam जो है इस तरह से एक्सपेंड हो गया और इसने पूरा गैप जो है उसे फिल कर दिया है। जब हम इसे यूज़ करते हैं और उसके बाद हमको एक से डेढ़ घंटे छोड़ना पड़ता है, जब ये हार्ड हो जाएगा ऐसी स्थिति में हमें फिनिशिंग देने के लिए यहाँ पे थर्माकोल कटर का प्रयोग करके एक्स्ट्रा फोम को कट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे इस pu foam की नोज़ल जो है उस पर काफ़ी सारा pu foam लगा है। उसको क्लीन करने के लिए हमें थिनर की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पे थिनर को प्रयोग करके आप इसकी नोज़ल जो है उसे क्लीन करके दोबारा रीयूज़ में ले सकते हैं। यहाँ पे हम सेफ्टी के लिए ग्लव्स और इस तरह का कटर जो है फिनिशिंग के लिए लेते हैं। कुछ टिश्यू पेपर है जिसका उपयोग करके हम जो है इसकी नोज़ल जो है उसे क्लीन करेंगे। यहाँ पे इसकी नोज़ल जो है इस तरह से आपको खोल लेनी है। आपको ये सारा प्रोसेस जो है जैसे ही आपने इसको यूज़ किया उसके बाद तुरंत से करना है। सबसे पहले आप एक्स्ट्रा जो नोज़ल पे pu foam लगा है उससे निकाल देंगे। इसके बाद आप थिनर जो है इसका इस्तेमाल करेंगे। थिनर को किस तरह से इस्तेमाल करना है, इसकी नोज़ल को आपको इससे क्लीन करना है। तो नोज़ल में आप थोड़ा सा थिनर जो है इसमें फिल करेंगे। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इस तरह से मैं नोज़ल में थिनर जो है उसे फिल कर रहा हूँ। और यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में जब हमारा नोज़ल में थिनर हो जाता है, इसके बाद हम इसकी नोज़ल को किस तरह से क्लीन करते हैं आप देख पाएंगे। यहाँ पे मैंने थिनर जो है इसमें पर्याप्त मात्रा में ले लिया है। अब इसकी नोज़ल को इस तरह से हम प्रेस करके इसका जो अंदर pu foam भरा हुआ है उसे इसी थिनर में डिज़ोल्व कर लेना है, जिसके बाद ये जो अंदर pu foam है ये पूरा क्लीन हो जाएगा। इसके बाद ही आप इस नोज़ल को दोबारा से यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये प्रोसेस तो नोज़ल को क्लीन करने के लिए है, अभी कंटेनर का जो नोज़ल है उसको भी आपको क्लीन करना होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं इसे एक बार फिर से क्लीन करता हूँ। नोज़ल क्लीन होने के बाद आप देखेंगे इस तरह से थिनर जो है वो हमारा नीचे से नोज़ल से निकलने लगता है। अब हमें इस कंटेनर की नोज़ल में भरा हुआ pu foam जो है उससे भी डिज़ोल्व करना है। तो उसको डिज़ोल्व करने के लिए हम इस तरह से इसका नोज़ल जो है इस पर लगा देते हैं और इसमें भी थिनर जो है उसे फिल कर देते हैं, जिसके बाद जो इसके कंटेनर की नोज़ल में जो pu foam है वो भी इसी थिनर में डिज़ोल्व हो जाएगा, जिससे कि हमारा जो नोज़ल है वो पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा।
और इसको हम दोबारा से रीयूज़ में ले पाएंगे। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है जो कि मैंने आपको बताया और इसको मैंने ट्राई किया है खुद से और मैंने अच्छे रिजल्ट जो है वो पाए हैं। आपको ध्यान रखना है कि ये सारा प्रोसेस आप ग्लव्स जो है उन्हें पहन के ही करें, जिससे कि आपकी स्किन में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम जो है वो ना आए। तो यहाँ पे इस तरह से आप देखेंगे कि हमारा जो कंटेनर है उसकी नोज़ल पूरी तरह से क्लीन हो चुकी है और अब हम इस कंटेनर को दोबारा से यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे इस तरह से आप pu foam insulation sealant container जो है उसे बार बार यूज़ में ले सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जो मैंने थिनर यूज़ किया है उस थिनर को आप अपने लोकल एरिया में जो हार्डवेयर की शॉप है वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। अच्छा, pu foam जो है उस pu foam के कंटेनर को आप ऑनलाइन अमेज़न से परचेज़ कर सकते हैं। लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अच्छा, यहाँ पे जो pu foam है इसे आप फ्रिज रिपेयरिंग वर्कशॉप में भी ट्राई कर लीजिए, वहाँ भी मिल सकता है। और यहाँ पे आप रिजल्ट जो है वो देख पाएंगे। ये pu foam जो हमने यहाँ पे गैप में फिल किया था ये पूरी तरह से एक्सपेंड हो चुका है और इसको आपको एक से डेढ़ घंटे बाद इसको जब ये हार्ड हो जाए तो फिर आप फिनिशिंग जो है वो कर सकते हैं। थर्माकोल कटर का यहाँ पे इस्तेमाल करके आप फिनिशिंग जो है वो दे सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो pu foam है ये काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है। Gap filling, insulation, sound proofing, कई जगह पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे फिर से बताना चाहूँगा, जब भी आप इस pu foam container को यूज़ करते हैं तो उस समय आपको अच्छे से इस तरह के ग्लव्स जो हैं, सर्जिकल ग्लव्स पहन लेने हैं। और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये जो हमारा थिनर है, थिनर को भी आपको बॉडी के संपर्क में नहीं लाना है। यहाँ पर पूरी तरह से pu foam जब हार्ड हो जाए तब आप सर्जिकल ब्लेड मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, आप थर्माकोल कटर का उपयोग करके भी इसकी फिनिशिंग जो है वो दे सकते हैं। चूँकि अभी ये pu foam जो है अभी सॉफ्ट हमें दिख रहा है, अभी ये पूरी तरह से हार्ड नहीं हुआ है, तो इससे अभी हमें और कुछ देर रखना होगा। यहाँ पे ये pu foam जो है हार्ड हो चुका है और ये एक तरह का ऐसा लिक्विड हमें कंटेनर में मिलता है जो कि एटमॉस्फेयर के संपर्क में आके फोम का रूप ले लेता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो जो है ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.